कभी कभी जब मैं थक जाती हूँ ना तो मुझे coffee पीने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत लगती है और भाई उसी से ही सारी थकावट दूर होने वाली होती है। Hi, this is RV Anju और मेरे पास यहाँ पर है High On Beans की coffee. आज इसे मैं ट्राई करने वाली हूँ, तो चलिए इसे ओपन करते हैं। इन्होंने इसकी पैकिंग बहुत ही अच्छी दे रखी है। आप कहीं से भी इसे ऑर्डर करेंगे ना तो ये आपको सही सलामत मिलने वाला है, टूटने का तो सवाल ही नहीं है। इस पैकेट में मुझे मिले हैं High On Beans के दो flavour, mocha and Irish. High On Beans ने चार फ्लेवर लॉन्च किए हुए हैं, जिसमें से है मोका, आयरिश, हेज़लनट और एस्प्रेसो। हॉब का अपना एक अलग ही वर्ड है जो कि बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव है। इनका जो एडवर्टीजमेंट है उसे देख के मुझे ऐसा लगा कि मुझे इसे एक बार ऑर्डर जरूर करना चाहिए। ये जो डिब्बा है ना मुझे बड़ा ही पसंद आया है, तो इसे हम बैकग्राउंड में रख देते हैं, देखने में थोड़ा सा अच्छा लगेगा। साथ में इन्होंने एक coffee मग दिया है जो कि बहुत ही कूल लग रहा है। और ये है Frother, Frother भी आया है इसके साथ में। बाहर की coffee में आप जो झाग बना हुआ देखते हैं ना, इस Frother से आसानी से बनाया जा सकता है। बारी है इसे ओपन करने की, तो चलिए इसे हम ओपन कर लेते हैं। आसपास ना मुझे कोई भी सामान नहीं दिख रहा है जिससे मैं इसे खोलूं, तो मुझे किचन से जाके चाकू लाना होगा। ये चाकू मेरे पास आ गई है, तो इसे अब जल्दी से खोल लेते हैं। ये जो coffee है ना दानेदार लग रही है, मतलब कि क्वालिटी इसकी काफी अच्छी है। जब से मैंने इन बॉटल्स को खोला है ना तो ऐसा फील हो रहा है कि जैसे मैं किसी कैफे में आके बैठ गई हूँ और मुझे coffee सर्व होने वाली है। और ये जो मुझे ऐसा फील हो रहा है ना, ये इन coffee बॉटल्स की वजह से है, क्योंकि मैंने इसे खोल दिया है और coffee का जो ये एरोमा है पूरे घर में फैल गया है। It smell so good. इसकी सारी की सारी चीजें अभी तक मुझे बहुत ही अच्छी लग रही हैं। सबसे असली काम चेक कर लेते हैं कि इसका टेस्ट कैसा लग रहा है। भाई टेस्ट भी तो अच्छा होना चाहिए। स्मेलिंग गुड है, इसकी सारी क्वालिटी अच्छी लग रही है। टेस्ट कैसा है वो तो पीने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए फिर हम इसको बना लेते हैं। यहाँ पर मैं हॉब का मोका फ्लेवर ट्राई करने वाली हूँ। coffee का एक चम्मच लेते हैं और इसे कप में डाल लेते हैं। मुझे ज़्यादा कड़वी coffee नहीं पीनी, इसलिए मैं यहाँ पर एक ही चम्मच ले रही हूँ। आपको हार्ड coffee चाहिए तो आप इसमें दो चम्मच भी डाल सकते हैं। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। मुझे यहाँ पर दो चम्मच चीनी चाहिए, इसलिए मैं इसमें दो चम्मच चीनी डाल रही हूँ। और उसके बाद इसमें डालेंगे गुनगुना पानी। गुनगुने पानी से झाग बहुत ही बढ़िया सा बनता है। तो चलिए अब Frother यूज कर लेते हैं। Frother ने अपना काम दिखाना यहाँ पर शुरू कर दिया है, झाग बनना शुरू हो गया है। तो इसका मतलब है कि मुझे बहुत ही बढ़िया सी coffee पीने को मिलने वाली है। बस इतना ही झाग कर लेते हैं। अब हम इसमें दूध डालेंगे। दूध एकदम गर्म होना चाहिए, तभी तो गर्मा गर्म coffee पीने का मजा आएगा।
ये देखिए, देखने में ये कितनी मस्त सी लग रही है और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन था। कैफ़े की तरह की coffee पीनी है और अलग-अलग फ्लेवर की coffee पीनी है तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। क्रीमी है, फ्रॉथी है, कितना मतलब टेस्ट भी गजब का था, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रही हूँ, आप वहाँ जाके इसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलिए अब मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टाटा।